हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है आपके ही चैनल पर। आज के वीडियो में आपको बताने वाला हूं मैं, यदि आप अपने बालों को काला करते हैं, डाई लगाते हैं, रंग करते हैं और उस रंग के कारण यदि आपको एलर्जी की समस्या आ गई है तो उसके लिए आपको कौन सी होम्योपैथिक दवा लेनी चाहिए। क्योंकि जब मैं क्लिनिकल प्रैक्टिस में देखता हूँ, बहुत सारे ऐसे पेशेंट आते हैं और आज के ज़माने में सफ़ेद बालों की समस्या बहुत कॉमन हो गई है, जिस कारण से बहुत सारे लोग अपने सफ़ेद बालों को छुपाने के लिए विभिन्न प्रकार के रंगों का उपयोग करती है, डिफरेंट टाइप्स ऑफ कलर्स का यूज़ करती है। कभी ब्राउन कलर कुछ लोग करते हैं, कुछ लोग बरगंडी कलर करते हैं, कुछ लोग ब्लैक कलर करते हैं, कुछ लोग ब्राउन ब्लैक को मिला के एक नया कलर बना लेते हैं। डिफरेंट टाइप के कलर्स का यूज़ करते हैं, चाहे लड़का हो चाहे लड़की हो, चाहे पुरुष हो चाहे महिला हो, ठीक है। और इसको यूज़ करने से कई बार उनको एलर्जी की समस्या होती है। एलर्जी का मतलब वो लगाने के बाद उनको सिर में खुजली होती है, सिर में खुजली होती है, सिर में लाल लाल चकत्ते बन जाते हैं, सिर में कई बार खुजली खुजली करते करते दाने बन जाते हैं, सफ़ेद सफ़ेद पपड़ी निकलने लगती है। और जब तक के उस डाई का या कलर का असर सिर में रहता है तो वो लगातार खुजली पैदा करता रहता है। और इस समस्या से यदि आप परेशान हैं और इस समस्या से परेशान होकर कई दिन से आप कई प्रकार का ट्रीटमेंट कर चुके हैं, तो एक बार ये होम्योपैथिक दवा उपयोग करके देखिए, जिसमें आपको लाजवाब फ़ायदा मिले। इस दवा का उपयोग करने से आपकी जो एलर्जी है, मतलब जो सिर में खुजली है, सिर में जलन है, या दाने उठ रहे हैं, लाल लाल चकत्ते बन रहे हैं, ये सब आपके ठीक होंगे। इसमें आपको लेना है, दवा का नाम है, होम्योपैथिक दवा का नाम है आर्सेनिक एल्ब। आर्सेनिक एल्ब नाम की जो दवा है, जिसकी छः पावर आपको लेनी है, आर्सेनिक एल्ब की छः पावर आपको लेनी है। मार्केट से बिल्कुल आपको सील पैक दवा लेनी है, लूज़ दवा बिल्कुल मत लीजिए, सील पैक दवा लीजिएगा। और उस दवा की पाँच बूंद सुबह, पाँच बूंद दोपहर, पाँच बूंद शाम, पाँच बूंद सुबह, पाँच बूंद दोपहर, पाँच बूंद शाम, एक चम्मच पानी में या डायरेक्टली आप जबान पे लेकर लगातार इसको पंद्रह से बीस दिन लेते हैं तो इस प्रकार की जो समस्या है, जो एलर्जी की समस्या है, वो आपकी हमेशा के लिए ठीक हो जाएगी। आपके जो लक्षण हैं, जो समस्या से आप गुजर रहे थे, वो बिल्कुल ठीक हो जाएंगे, ठीक है। इसके अलावा इसके बावजूद भी कोई समस्या बनी है तो आप मुझे संपर्क कर सकते हैं दिए गए नंबर पर। और इस प्रकार के वीडियोस आप देखना चाहते हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। नमस्कार।